Hello friends, welcome back to my YouTube channel Nature Aera. आज मैं अपने इस यूट्यूब वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ अनार खाने के फ़ायदे के बारे में। तो चलिए बात करते हैं अनार खाने से हमारे स्वास्थ्य को क्या-क्या लाभ हो सकता है। अनार विटामिन सी और विटामिन बी का अच्छा स्रोत माना जाता है। इसमें मैग्नीशियम, पोटेशियम, फास्फोरस, सेलेनियम और जिंक भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होते हैं। अनार सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। तो चलिए बात करते हैं अनार खाने से क्या-क्या स्वास्थ्य लाभ हो सकते हैं। अनार कोशिकाओं को करता है मजबूत। अनार खाने से शरीर की कोशिकाएं वो मजबूत होती हैं। अनार में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। अनार के जूस अन्य फलों के जूसों से ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट होता है। इसके सेवन से कोशिकाओं को नुकसान से बचाया जा सकता है और सूजन को कम किया जा सकता है। तो अनार खाना कोशिकाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा माना जाता है। अनार खाने से कैंसर में भी राहत मिलती है। अनार का जूस कैंसर पीड़ित लोगों के लिए फ़ायदेमंद होता है। प्रोस्टेट कैंसर लेंस को रोकने के लिए अनार के जूस का सेवन करना चाहिए। यह कैंसर के जोखिम को भी कम करता है, साथ ही साथ आपको हेल्दी बनाए रखने में भी मदद करता है। तो अनार का जूस कैंसर के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा माना जाता है। अनार पाचन को दुरुस्त करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। अनार का जूस आंतों की सूजन को कम करने में काफ़ी लाभदायक होता है, पाचन में सुधार करता है, साथ ही साथ आपको हेल्दी लाइफस्टाइल देता है। तो अनार का जूस पीना पाचन के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। अनार गठिया के रोग में भी काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होता है। अनार का जूस जोड़ों के दर्द, अन्य प्रकार की गठिया के दर्द एवं सूजन में फ़ायदेमंद होता है। तो अनार खाना गठिया के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है। दोस्तों, अगर मेरी यहाँ तक की वीडियो आपको पसंद आई जरा से भी, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे चैनल में आगे बने रहिए और भी जानकारी के लिए। अनार दिल की बीमारियों में काफ़ी फ़ायदेमंद है। अनार का जूस दिल की बीमारियों के लिए फ़ायदेमंद है। दिल और धमनियों के भिन्न बीमारियों से बचाने के लिए अनार के जूस का सेवन, तो अनार खाना दिल की बीमारियों के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। अनार ब्लड प्रेशर को भी ठीक करता है। ब्लड प्रेशर के रोगियों के लिए अनार का जूस फ़ायदेमंद माना जाता है। अनार डायबिटीज़ में भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। डायबिटीज़ के उपचार में अनार का रस पीना चाहिए। अनार इंसुलिन को कम करने और ब्लड शुगर को कम करने में मदद करता है। तो अनार का जूस पीना डायबिटीज़ में काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होगा। तो दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जब भी आप किसी भी चीज़ का सेवन करें उसको एक अच्छी लिमिट में करें, मतलब कि आप एक अच्छी क्वांटिटी में करें जितना आपके सेहत के लिए अच्छा हो। ओवर ईटिंग या ओवरडोज किसी भी चीज़ का ना लें, वो आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे चैनल पे आके आप और भी वीडियोस हेल्थ से रिलेटेड देख सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए, मैं उस टॉपिक पे आपको वीडियो प्रोवाइड करूँगी।